मुक्यमंत्री पुसकर सिंग धामी ने सनातन धर्मी के धजवाहक पूज संकराचार स्वामी स्वरुपानन सरस्थ सती जी के निधन पर ट्वीट कर गहरा दुख प्यक्त किया सियम ने इस्वर की पुण्य आत्मा को अपने सिशणों में स्थान देने की प्रार्तना की उन्हेंने ट्वीट कर लिखा कि स्वामी जी का निधन संत समाज के साथ पूरे राष्ट के लिए एक परिपूर्ण च्छती है प्रूर्ण च्छती है कि वह उत्रागंड के मुक्यमंति पुस्का सिंग धामी ने प्रितावरा गड़ के खोतिला छेत में अतिवरेश्ट से हुए नुकसान का हवाई सर्वेक्षण किया जीला प्रसासन SDRF और पुलिस द्वारा राहत और बचावकार तेजी से किये जा रहे हैं सीम ने आबदा प्रवाहितों को हर संभाव सहायता देने का भरोसा दिलाया नेपाल के धारचूला के उचाई वाले छेत दल लेक में बादल फटने से उपनाए लासकू नाले में भारी तबाही मची है इसका पानी काली नदी में जाने से नौगार गाओं और महाकाली नगर पालिका में पांच लोगों की मौत हो गई है 11 लोग लापता है जबकि 30 से अधिक माकान जमिंदोज हो गए है गयें कि नुकसान हो गया इसको को लेकर लेकर हम लोगों ने जहां कुराइय की विवस्टा के लिए हम बात कर रहे हैं कि जल्दी इसका सर्वे भी करेंगे और इसका अलग से ट्रीटमेंट के लिए विवस्ता बनाई जाएगी और साथ ही साथ जो एक काली नदी का तर्थ है आप देख रहे होंगे पुरा यहां पर जो है प्रोटक्शन का कारे चल रहा है इसको और तेजी से करें इससे की 77 करोर रुट के अ और आवस्ता पड़ेगी तो और करेंगे यहां पर सड़कें की काफी च्छतिक रस्त हो गई है उनकी मरमत का कारे भी होगा अभी हमारा पुरा प्रियास है कि जो लोग पूरी तरह से अपने घर परिवार जिनका पुरा मकान डह गया है उन सब को जल्द से जल्द जो उनका प्रधानमंति नरेन मोदी का 17 सितंबर को जन्मिदिन है जिसे भारती जनता पार्टी सेवा और शुशासन पखवाड़े के रूप में देश में भर में मनाएगी जिसके संबंद में उत्राखन भारती जनता पार्टी के प्रधेश सद्यक्ष महिंद भट ने जनकारी देती हुए बताया किया कारीकराम उत्राखड में भब्य मनाने के लिए सभी कार्राणों के साथ वर्चुवल बैठक की गई जिसमें सभी को कारीकराम को बेहतर बनाने के लिए कहा गया इस पकवाड़े के दौरान बिजेपी कारकरता जगा जगा स्वास्त काइम रक्तदान सीवीर आधि के आईविजन करेंगे या पकवाड़ा प्रधान मंत्री नरेन मोदी के जन्वे दिन से सुरू होकर दो अक्टूबर यानि गांधी जहनती और लाल बहाद सास्ती की जहनती तक मनाया जाएगा पार्टी का उद्यसे के उत्रक्षंड में सीवा शुशासन पकवाड़े को मनाना का अग्रणी रज बने इसके लिए पार्टी इसतर पर हर तरह से तैयारियां की गई है कि अग्रणी जहनती और दो अक्टूबर को महात्माय गांधी लाल पर सास्ती की जहनती इन तीनों कारिकों पकवाड़े करूप में हमारे राशनेतों को कारिकम दिया है हमारे राज़ी कंदर इसके लिए प्रदेश के टीम बन गई है जिले में अमने टीम में बना दी है और यह कारिकों भव्यों यह हमारा इसमार का प्रयास है और क्योंकि इसमार प्रदिश्वार तो यह आयोजन हो रहा है तो मैं चाहँगा उत्राखंट राजी है पुरे दे प्रदिश्वार तो यह उत्राखंट के सावी विद्ध्यालेओं में चाहत संग चुनाओ कराय जाने को लेकर चाहत संग की पूर पदा अधिकारी डाक्टर महें सिंग पाल ने प्रिसवारता की इस दोरान पूर्शंसद महें पाल ने राज्य सरकार पर चात्रों की का आरोप लगाया उन्होंने कहा कि राजसरकार चात्र संग्चुनाओं से भाग रही है अगर राजसरकार समय पर चात्र संग्चुनाओं नोटिफिकेशन जारी नहीं करती है तो प्रदेश भर के चात्र नेता एक जूठ होकर उग्र अंदोलन करने के लिए बाध्य होंगे चाहे इसके लिए उन्हें जेल ही क्यों ना जाना पड़े कि सीदी सी मांग है राजनीति से उपर उठके उत्राखंड के अंदर लिंडो कमिशन पर आदारित जो नियम दिये गए हैं उस आदार पर उत्राखंड सरकार Prose कारई एक डिडी नोटिफाइं करें जिससे की युन दिटने भी युनिव युनिवर Öyleज Ellie वह अपने सारे सारे स्व मैं को इस दे चुकी लेकिन उत्राखंड सरकार खास एक स्या मंत्री इस ओर ध्यान नहीं देना है एक बड़ा आंदोलन खड़ा होगा जिस तरह की आज की परिस्तितिया हैं उसमें हम छेड़ चाड़ नहीं करना चाहते हैं लेकिन हम अगर टायफ समय पर इन्हों ने एलेक्शन गोशना नहीं की नोटिफाई नहीं किया चात्रो वहीं अकिल भारती कॉंग्रेस कमेटी के सदत से चैनेन रमोला ने त्रिवेडी घाट इस्तित एक होटल में प्रिस्वारता की इस दोरान उन्होंने कैबनेट मंत्री क्रेम चंद्र अगरवाल पर कई गंभीर आरोप लगाए चैनेन रमोला ने कहा कि विधान सभा में भरत प्रतियों में काफी इजाफा हुआ है इतना ही नहीं कॉंग्रेस नेता ने दावा किया है कि उनके पास दस्तावेज भी मौजूद हैं इसकी जास सरकार को एडी और सीबियाई से सुप्रीम कोड के रिटायर जज़ की निगरानी में करानी चाहिए इससे मामले में दूद क कि भरती का मामला नहीं है इसमें इस बरती में कहीं न कहीं बड़ा लेंदेन हुआ है इस बरती में कहीं न कहीं आर्थी की भाइदा लेने के लिए लेंदेन हुआ है तो इसकी जास एडी से सीबियाई के माध्यम से रिटायर सुप्रीम को जज मौदे के निगरानी में होनी चाहिए ताकि दूद का दूद कोई हवा में बात नहीं कर रहा हूं मैंने ये क्यों कहा मैंने ये इसलिए कहा कि कहीं न कहीं ये जो मैंने आपको और आपने पहले बता दिया कि बेटा बेरोजगार है करोडो की संपत्ति कहां से लेने बेरोजगार लोग दूसरा आप अपने वही देरा दूर में चल लाई इस मार्ट सिटी के काम की धीमी रफ़तार की चलते राजपूर विधायक खजानदास भाच्चपा से नाराज चल रहे हैं मीडिया से रूबरू होते हुए खजानदास ने बताया कि समस्त आधिकारियों और सरकार को आउगत कराने के लिए बावजूद इस्मार सिटी के कारियों में तेजी नहीं आ रही है वहीं राजपूर विधान सवा में 90 प्रस्ट काम इस्मार सिटी के ही अंतरगत करवाये जाने हैं इन अधूरे छूटे कारियों के चलते जनता और इस्थानी निवासियों को कई परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है जहां तक सवाल है मानिये परदाहन मंत्री जी का ड्रीम परजेक्ट है और इसमार सिटी के तहत जो विकारिया है जो कारिदाई संस्ता है हम समय समय पर उनको अभगत करवा रहे हैं क्योंकि जो एक एडवाइजर कमेटी की बैठक होती है उसमें समय समय पर इनको अभगत कर रहे है किन्तु अधिकारी और जो कारिदाई संस्ता की जो मालिक है मुझे नहीं लगता है कि उनके कानों में जून रहे है इसलिए मुझे कहना पड़ा और जनता के हित के लिए अपने विदान्स क्योंकि स्वार्टी का काम अगर देखा जाये तो मेरे विदान्स अभा में 90% काम स्वार्टी का हो रहा है तो मुझे लगता है कि जनता परेशान है सड़कों में गड़े हैं पता नहीं लग रहा है कि कहां पर काम हुआ कहां पर नहीं तो इस बात को लेकर के मैंने जरूर कहा है कि यदि 25 तारीक तक आपने अपने कारेश पड़ाली में सुदाहर नहीं लाया तो मैं जनता के साथ में धरने पर बैठूँगा और मानिये मुख्यमंत्री जी को मैं धन्देबाद गयापित करना चाहूँगा और पधाई देना चाहूँगा कि उन्होंने तुरंत निड़ने लिया और स्मार्ट सीटी का जो वर्क था जो किसी कारेश संस्ता को जो स्टार्टी नहीं कर रही थी लंबे समय से उसका काम चिन लिया गया है वो दूसरी संस्ता को काम दिया है इसलिए मुख्यमंत्री जी का धन्यबाद गयापित करना चाहूँगा और जहां तक गड़े का सवाल है सडकों को गड़े भरने का अभी हम ठीक बात है कि अभी तारकोल का काम अभी परसाथ पे हम नहीं कर सकते किन्तु गड़े भरने का काम तो करेंगी यदि लग नहीं भरा जाएगा इतने दिन के अंतराल में तो मैं वहें सुल्तानपुर पट्टी चोगी पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है जानकारी के मताबिक मुक्विर से सूचना मिलने के बाद पुलिस ने चापे मारी की जिसमें एक महिला को 75 नसीले इंजेक्शन के साथ गिरफतार किया गया सियो भूपेंदर शिंग भंडारी ने बताया कि नसे के किलाब पुलिस का अभियान चल रहा है इसी के चलते पुलिस ने महिला को गिरफतार किया है उन्होंने कहा कि नसे के कारूबार को किसी भी कीमत पर पनपने नहीं दिया जाएगा देखे ये अभियान यहां पर हमारा चल लाया है जो नई वाली जर्नेशन है इन लोगों पर ये अवे तरीकेशे जो इस परकार के इंजेक्शन आदि कर रहे हैं तो छोड़े बच्चों को जो है ये खराब कर रहे हैं और जिनमें बच्चों की आदत अगर पढ़ जारी है इ एक लेडी जै ये गड़ा कालोनी सुल्दानपूर पठ्टी वे तो उचके घर्षे अवे तोर पर जो है शेवंटी फाइव के जरीले इंजेक्शन पाये गई हैं जिसको जो है वहें उत्राखंड में ने निताल के पंध पार्क में भारत रत्न पंडित गोविंद वल्लब पंध की 135 जन्मों होत्सव धूमधाम से मनाया गया आपको बता दें कि केंद्री राज रक्षा मंत्री अजय भट्ट सहित अन्य गड़मान लोगों ने पंध की मूर्थी पर मल्यार पणकर उन्हें स्रध्धांजली शुमना पित की परेटन और राज रक्षा राज मंत्री अजय भट्ट ने कहा कि हम सभी को पंत के आदर्सों को अपनाते हुए हमें राश रहित में समाज की सेवा के लिए ततपर रहना होगा यही उनके प्रत सची सद्धांजली होगी उन्होंने कहा कि नैनी ताल के भवाली में पंडित गोविन वल्लब पंत्र संग्रहाले की स्थापना की जाएगी ताकि लोगों को संग्रहाले में देज की आजादी में महतपूर्ण योगदान देने वाले महापूरुस से संबंधित जानकारियां मिल सकें आजय भट ने कहा कि राज में सैनिकों के सम्मान के लिए राज सरकार प्रदेश भर में सवसैनिक स्कूल खुलने जा रही है केंद्र सरकार में आज उनका कारिक्रम आपको पता है वहाँ पर विजेनती मनाई जरी है पूस्पांज जली अर्पित का सद्दा देले लिए भवाली में मुझे लगता है कि उनका जो वहाँ पर संगठन यानि की कुछ जो पहले से चला रहा है वो जो इसको और्गनाइज भी करते हैं समारो समिती तो वहाँ उनकी यादगार में ताकि परियटन भी बड़े और जानकारी भी मिले तो इस किसम का एक इसमारक वहाँ बनेगा मुझे लगता है क्योंकि उत्तर प्रदेश के भी मुख्यमंत्री रहे हो आपको पता ही है पहले रहे हैं और उस समय प्रदेश हमारा अभी वाज सतंतरता संग्राम सेनानी हैं उनके जीवनी हो उनकी जीवनी हो उनके संधर्सों का ब्यारा हो और उन्होंने क्या-क्या काम कि उसका ब्यारा हो ये मेरे मन में उद्गार है जहां सिब जी और माता पारवती जी का विवा हुआ जिसके उन्होंने अगनी प्रज्वलित करके लिए वो आज तक भी प्रज्वली थै कम लोगों को पता है हमारे कम लोगों को पता है मैं जग़ जग़ बोलता हूं देश भर में बोलता हूं उसको क्यों नहीं वो मॉनिमेंट बन सकता हमारा इसी तरह से आटोबाई ग्रॉफी और योगी आपने पढ़ा हो अगर योगी वहीं हरिद्वार जिले में जहरीली सराप पीने सी हुई ग्रामीडों की मौत के बाद सियास्त सुरू हो गई है इस घटना को लेकर कॉंग्रेस के पूर विधायक काजी निजामुदीन ने प्रदेश सरकार पर लापरवाही का अरोप लगाया है उन्होंने कहा कि हरिद्वार तीर्थिस्थल में लाको की संक्या में सध्धालू हरिद्वार आते हैं तीर्थिस्थल पर जहरीली सराप का आना सरकार की लापरवाही को दरसाता है आपको बता दे कि लक्षर के पत्री थाना छेत में कच्ची सराप पीने से साथ लोगों की मौत हो गई थी जिसके बाद प्रसासन ने पत्री थाना इंचार्ज और छेत्री आपकारी अधिकारियों को स्ष्ष्पिंट कर दिया। जिला हर्दुआर जो के एक तीर्थ नगरी है और पूरे हिंदुस्तान से नहीं दुनिया से यहां तीर्थ के लिए लोग आते हैं। इस हर्दुआर जनपद को भारते इंता पार्टी ने अवेज शराब की स्थली बना दिया। पिछली सरकार के समय भारते इंता पार्टी की 50 लोगों से ज्यादा की मौत हुई थी। आज यहां पर लगबख साथ लोगों की नकली शराब पीने से जान जा चुकी है। और और भी जाने हैं जा सकती हैं उसी कांड में। भारते इंता पार्टी इमानदारी का चोला उड़ती है। धर्म की बात करती है। और हर्दुआर जनपद को इन्होंने नशे का अड़्डा बना कर छोड़ दिया। तो भारते इंता पार्टी की ब्रश सरकार को आत्मन्थन करना चाहिए। और आसपास के जिले जो यूपी के लगते हैं वहां से या हर्याना से यह शराब आती है। वहां भी भारते इंता पार्टी की सरकारे हैं। भारतियन्ता पार्टी ने हरद्वार जन्पद को जो के तीर्थ स्थल के रूप में जाना जाता है इसको भी नशे का अवैद का रूबार वहें डीजीपी असोग कुमार के ऑपरेशन मुक्ति के तहत पौड़ी गढ़वाल जीले के कोड़वार में धर्जनों बच्चे सिक् पौड़ा ग्यान नहीं मिल पा रहा है ऐसे में एसेसपी यस्वन सिंग चौहान के निर्देश पर आपरेशन मुक्ति के प्रभारी क्रपाल सिंग ने बच्चों के लिए ट्यूशन की विवस्ता भी करा दी है अब स्कूल में पढ़ाई कर मजदूरों के बच्चों को हूंवर्क कराने का मौका भी मिलेगा जिससे की बच्चे सिक्षा पर ध्यान देकर अपने भविस उज्वल बना सकें वहीं एसेसपी यस्वन सिंग चौहान ने बताया कि कोड़ द्वार के अलावा इस प्रकार की विवस्ता के लिए अन शहरों में भी करने की योजना बना हमारा अध्यापक हमारे विद्यार्थी का नाम दिया गया है जब दो हम जिस जगे पर यहाँ पाएं सर्याप फैक्ट्री में कोड़द्वार मा आए हुए यहाँ पर जो तो इनी के बच्चे है और इनी मैंसे टीचर होंगे यह मैं होगे है और इनी की यह जगए हमारा मॉला हमारा अध्याता और विद्याथी और यह बच्चे जैसे एक स्कूल से बापस आएं गे तो साम चार वाये से यह बच्चे यहाँ पर दो गंटे के लिए बतोर कोचिंग एक्टूक्शन करेंगे और यहीं के लोग आपस में मिल जूलकर जो टीचर को पे करेंगे जो भी जो भी होगा हमाँ से जवाँ और इसलिए हमने यह कराया कि बच्चों को काम नहीं किताब हुत्रागण के भीमताल में विश्व एलेक्ट्रिक वहां दिवस पर इवाहनों को प्रोसाहन देने के लिए चलाई जा रही ग्रीन ड्राइवर 3.0 का भीमताल में इस्थाने विधायक राम सिंग कैड़ा ने स्वागत किया ग्रेन ड्राइवर 3.0 के पूर्ण होने पर सभी प्रतिभागी अंतिम गंतब्य पर प्रतेक कारचालक से एक एक पौधा लगाने की पहल करेंगे उन्होंने कहा कि गो ईवी स्मार्ट को सबसे लंबे ईवी ड्राइव 3.0 के लांच की घोष्णा करते हुए गर्व हो रहा है राम सिंग कैडा ने कहा इसका मकसद लोगों में विद्यूती क्रत परिवहन संचार और उज्ज्वल हरिद्वा परियावरण अनकोल भविश्य के प्रत अधिक से अधिक जागरुपता पैदा करना है अधिक जागरुपता प्रदेश के लिए बड़े गरुपता प्रियावरण श्रक्षन के लिए इलक्तिक कार भारत बिर्मान में अधिक जागरुपता पैदा के लिए बड़े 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 बादा है के चार भट्टियां समेत मोके से सत्तर लीटर लहन नश्ट किया है वह इस कारवाई से सराब बनाने वाले तसकरों में हड़कम मच गया है जसपुर कोतवाली असोग कुमार ने बताया कि नसे की कारोबार को रोक थाम के लिए वरिस पुलिस अधिक्चक के निर्देश में आज पुलिस छेत्रा अधिकारी कासिपूर के निर्तवत में टीमें गटित की गई और पुतरामपूर छेत्र के जंगल में अलग-अलग इस्थानों पर छापा मार कर चार कच्ची सराब बनाने की भट्टियां तोड़ी और मोके से सत्तर अवैद कच्ची सराब बरामत कर लगभग 20-20,000 लिटर लहान नस्ट किया आदिछब मोदे के अधर और अधर और सियो मोदेय के बेंतरत में लोग अधर से एक जच्पर जापा पलिश टीम बनाई है ती जसमें पतारामपुर छेत्र में तोड़ांपूर छेत्र में जो है जो है हम लोगने जगा-जगा का अंभी की ज़ेसमें टोटल चार बट्टी हमारे द्वारा नश्ट की गई है इसके अलाब हमने एक एक जगह से शरावट्टी पकड़ी है जिसमें करीब सतर लीटर शराब है उपकरण भी है उसके और मौके से बहब्यक्ति भाग चोगा 20,000 जो है लीटर लायोन हमने नश्ट किया है जहां इसमें लगातार हमारी कारव जारी रहेगी और इसका हम लोग संदेज भी देना चाहरे है कि जो नश्ट के संबन्द में कि हराद मीं इससे बचके रहे क्योंकि इसका कोई रेश्ट्र नहीं होता इसमें कितना अलकॉल है यह है यह नहीं यह थैन मिथैन वाला का मामला है वहें उत्रकंड के बाजपूर में ग्राम मुडिया कालाम में संदिक्द परिस्तितियों में एक ब्यक्त की मोके पर मौत हो गई घटना की सोचना पर पुलिस मोके पर पहुँच गई जहां पुलिस ने श्राव को कबजे में लेकर पोश्माटम के लिए भेज दिया है इस अब एक सोचना मिली थी तो उनके घरवालों का कहना था कि इसकी जो है वो पेट में दर्द हुआ था उसकी मृति हुई है बीमारी शे तो उसको पहले यह होस्पिटल भी लेगे वहां डॉक्टरों ने उसको मृति गोशित कर दिया उसके बाद घर पर लियाए गर पर लान को जी इस प्रकार का जो है वोई चीज उसमें पाई गई उसका पंचात नामा बर करके जो है पोस्ट माटम के लिए सरकारी ऑस्पिटल में ले आए हैं पोस्ट माटम की जो भी रिपोर्ट आएगी पिर दुस्वारिया जेलनी पड़ रही हैं मंगलावर जनप्रितिन्दियों भी कई बार विद्द विभाग के उच्चाधिकारियों से विद्द सप्लाई दुरूस्त करने की सिकायत कर चुके हैं लेकिन अभी तक मंगलावर में विद्द सप्लाई ठीक से नहीं हो पाई है जि कोई दो रहा है निके मंगलावर की सप्लाई में थोड़ी दिक्कत आ रही है और मंगलावर की नहीं यह पूरे परदेश की समस्या है इसमें जो है दिक्कत है अब परसो तरसों से जो देखा होगा आपने बड़ी लाइन के तार टूटे वे थे उसकी वज़े से सप्लाई नहीं आए तो इस वजह से जो है दिक्कत हो रही जहां तक सुलापुर विधायक की भूफ गये कि फूल्र परण जब तक लाइट नहीं gele करने लाईट दियात Прांट झाल परांट और सुलाउट छलने का नहीं तो लाइच परणाड का सबूत है क्योँंके यह चाहते हैं कि प्रजिली को यह आज ही लगावा है क्या सवार प्रजिली नी आई वह वह पर जब बिजली क्यों नहीं आवे थी प्रजिद्ध करी क्यों ने दिक्कत हुई उनके राव पांस साल में तो आज अगुने दिखाई दीए के सप्लाइए में पूर्विधाय करहें जब से सप्लाई नहीं है मंगलौर के अंदर अब तो आ भी रही पहले तो दो तीन तीन दिन नियावे थी जब इसका बाप चेर्मेन वह विधायक था आज मैंने आप लोगों को इस वह से कश्ट दिया कि मंगलौर की बिजली की सप्लाई बहुत ही इस टाइम बुरी स्थिति में है पूरी पूरी रात मंगलौर में बिजली नहीं आ पा रही है पूरे उत्राखंड में अगर लाइट खराब आए तो चलो फिर तो यह है कि उत्र बहुत अच्छी नहीं है सरकार की कमी उहां भी है कही गंटे का कट है लेकिन ऐसा नहीं है पूरे उत्राखंड में के पूरी पूरी रात मट नहीं आ रहे है मंगलौर के आजपास रूर की जवरेड़ा लक्सर लंडोरा यहार लाइट आ और मंगलौर में पूरी पूरी रा गरों में होता है तुमन गलओर का च्छेट्रिए तंतर जो है वो विफल है और मंगलओर के विदायक जी का अपना एक solar प्लांट है अब जब वह बिजली के सप्लायर रहें विदायक साफा का परिवार तो फिर वो बिजली विभाग के सामने कैसे बोल सकते हैं वो कैसे कोई सवाल उठा सकते हैं कि बिजली सही आ रही है या नहीं आ रही है किसी विभाग का कोई सप्लायर हो तो उसकी हिम्मत नहीं है कि विभाग से सवाल करने की तो विभाग बिजली विभाग के सोलर प्लांट की वज़े से वो सप्लायर है उनकी कोई हिम्मत नहीं कि वो विद्यूत विभाग के बिजली विभाग के सामने बोल सके तो इस वज़े से मंगलौर की बिजली यूपी से भी कभी यूपी के टाइम जब होते थे इतनी खराब सप्लाई बिजली की कभी जब भी नहीं थी जितनी आज है तो ये मंगलोर के लोगों को भुगतना पढ़ रहा है मंगलोर की खराब बिजली की विवस्ता अब यहां के छेतरी विदाई अब उत्राखंड में फिलाल हमारे साथ इतना ही बागी खबरों से जूड़े रहने के लिए देखते रहे हैं एनबी न्यूज नमस्कार